चलिए आज हम वेजिटेबल कोरमा बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। नमस्ते दोस्तों, इंडियन रसोई में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ आपको से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें ताकि मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप उसे देख पाएँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं वेजिटेबल कोरमा। वेजिटेबल कोरमा बनाने के लिए ढेर सारी सब्जियों की ज़रूरत होती है। तो देखिए हम ढेर सारी सब्जियों को कट करके रख लिया है। हमने गोभी लिया है, बड़े बड़े पीस में कट कर लिया है इस तरह से। बीन्स को भी हमने बड़े पीस में कट किया है और गाजर को भी हमने लंबे लंबे पीस में कट कर लिया है। थोड़ा सा हमने शिमला मिर्च लिया है, उसे भी मोटे पीस में कट किया है और आलू को भी। मसाले में हमने दो मीडियम साइज़ का टमाटर, दो प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ली है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। टमाटर और प्याज का हम अलग अलग पेस्ट बना के रख लेते हैं। सब्जियों को हम भूनेंगे। सब्जियों को भूनने के लिए हमने रखा है पैन गैस पे। इसमें हम डाल देते हैं तेल। सब्ज़ी फ्राई करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा तेल चाहिए तो हमने इसमें डाल दिया है। तेल हमारा हल्का गर्म है। अब इसमें हम डाल देते हैं अपने फूल गोभी को। इसे हम डाल के हल्का फ्राई कर लेंगे। तेल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, सरसों तेल, रिफाइंड तेल, जिस सब्ज़ी बनाते हैं जिस तेल में आप उस तेल को यूज़ कर सकते हैं। हमने इसमें रिफाइंड तेल का यूज़ किया है। गोभी को इस तरह चलाते हुए देखिए हमने इसे भून लिया है। देखिए कितने अच्छे कलर आ गए हैं गोभी का। अभी हमारा गोभी इसी तरह का चाहिए। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। गोभी को हमने फ्राई कर लिया है। अब बचे हुए तेल में हम आलू भी डाल के फ्राई कर लेंगे। हम अब इसमें तेल नहीं डालेंगे, बस इसी तेल में हम सारे सब्जियों को हल्के हल्के सौंदे कर लेते हैं ताकि सब्जियां हमारी हल्की पक जाए और इस तरह से टेस्ट भी कोरमा का अच्छा आएगा। आलू भी हमारी फ्राई हो गई है। देखिए कैसा हमने आलू फ्राई किया है। हमें ना तो ज़्यादा इन्हें डार्क करना है। इस तरह का हमने आलू फ्राई कर लिए हैं। अब इसे भी हम निकाल लेते हैं और इसी तेल में हम बाकी बचे हुए सब्जियों को भी फ्राई कर लेंगे। इसी तेल में हम गाजर को भी डाल देते हैं ताकि गाजर भी हमारा अच्छे से फ्राई हो जाए। गाजर के साथ हमने बीन्स भी डाल दिया है, उन्हें भी हल्का सौंदे कर लेंगे। चलिए गाजर और बीन्स को भी हमने हल्के फ्राई कर लिए हैं। अब इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। शिमला मिर्च और मटर को हम फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि शिमला मिर्च बहुत जल्दी पक जाते हैं और मटर हमारा ताज़ा है तो मटर भी फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी हमने इन सब्जियों को फ्राई कर लिया है। बचे हुए तेल में हम डाल देते हैं एक चम्मच साबुत जीरा।
जीरा को हल्का चटका लेते हैं और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें हम दो पिंच के करीब हींग डाल देते हैं। हींग का खुशबू अच्छा आएगा और इसे डाइजेस्ट के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। तो इसमें हमने हींग डाल दिया। अब हमने पेस्ट जो बना के रखे थे टमाटर के, उसे हम इसमें डाल के और भूनेंगे इन्हें। अच्छे से पहले हम टमाटर को पेस्ट को अच्छे से भूनना है हमें।
टमाटर हमारे हल्के पक गए हैं, देखिए।
अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं ताकि मसाले भी हमारे साथ साथ में भुन जाएंगे। मसाले में हम एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, हाफ चम्मच हम मिर्च का पाउडर डालेंगे तीखे के हिसाब से, हाफ चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देते हैं और इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। एक चम्मच हमने भर के इसमें गरम मसाला डाला है। हमने इसमें खड़े गरम मसाला का यूज नहीं किया है, गरम मसाला का हमने पाउडर डाला है। डाल के इन सारे मसालों को अच्छे से हम पहले भून लेते हैं। इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च। ये हमने तीखे के लिए नहीं, सिर्फ कलर के लिए डाला है। इसे कोरमे में कलर अच्छा आएगा। अब हमने सारे मसालों को मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट। सारे चीज़ों को मिला के अच्छे से हमें करीबन एक दो मिनट भूनेंगे। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे क्योंकि मसाले हम भून रहे हैं। हाई फ्लेम पे मसाले जल जाएंगे, इसलिए हम लो टू मीडियम पे मसालों को भुनेंगे। दो हमने हरी मिर्च को चीरा लगा के डाल दिया है। स्वाद के अनुसार इसमें हमने नमक डाल दिया। अभी हम मसालों को इतना भूनना है कि जब तक मसाले अपना तेल छोड़ने ना लगे। इस तरह से हमें मसाले भून के तैयार करने हैं। कोरमा में हम दही डालेंगे तो बिल्कुल फ्रेश हमने ताज़ी दही ली है। इसे हम फेंट लेंगे अच्छे से, तब हम इन मसालों में डालेंगे। जब कोरमा में हम दही डाल के बनाते हैं तो कोरमा हमारा बिल्कुल क्रीमी जैसा बन के तैयार होता है, तो उसे हम फेंट लेते हैं। और देखिए इधर मसाले भी हमारे अपना तेल छोड़ने लगे हैं और कितने अच्छे कलर आ गए हैं मसाले।
मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं, देखिए तेल छोड़ने लगे हैं। अब इसमें जो हमने सब्जी को फ्राई करके रखा है उन सब्जियों को हम इस मसाले में डाल देते हैं और इसे हम करीबन अच्छे से चलाएंगे, करीबन हम पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। इसी के साथ हमने इसमें शिमला मिर्च भी डाल दिया है। मसाले में अच्छे से शिमला मिर्च हमारा पक जाएगा। मटर को थोड़ी देर बाद हम डालेंगे क्योंकि मटर बिल्कुल ताज़ा है तो मटर हमारा जल्दी गल जाएगा, इसलिए पहले हम सब्जियों को पका लेते हैं, उसके बाद इसमें हम मटर और दही डालेंगे। अब इसे हम ढक देते हैं। तीन मिनट हो गए, सब्जी को देख लेते हैं। तो देखिए सब्जी हमारी कितनी अच्छी पकी है, हमने इसमें पानी नहीं डाला है। और ये देखिए हमने इसमें डाल दिया है मटर। मटर हमारा अच्छे से इसमें पक जाएगा। सब्जी हमारी पक गई है। इस तरह से पहले हम सब्जियों को पका लेंगे, तब इसमें हम डालेंगे दही।
मटर को डाल के हमने एक मिनट ढक दिया था ताकि मटर भी कच्चा ना रहे, अच्छे से पक जाए। और देखिए इधर मटर भी हमारा अच्छे से पक गया है। सब्जी का कलर देख सकते हैं। और देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, सब्जी हमारी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट सी हो गई है। अब इसमें हम जो दही को घोल के रखे थे, अब इसमें हम डाल देते हैं दही को और इन्हें मिक्स कर लेते हैं।
दही हमारा खट्टा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्रेश ताज़ी दही होनी चाहिए, तभी हमारे कोरमा टेस्टी बन के तैयार होंगे। अब देखिए हमने दही को डाल के अच्छे से इन्हें मिक्स कर लिया है। बस इसे हम इसी तरह से एक दो सेकेंड तक भून के पका लेंगे और सब्ज़ी हमारी रेडी हो जाएगी।
चलिए इसे हमने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम एक दो सेकंड के लिए ढक ही देते हैं ताकि अच्छे से जो दही हमने डाला है वो भी अच्छे से पक जाए। दो सेकंड हो गए हैं, देख लेते हैं अपने कोरमे को। और देखिए कोरमा हमारा कितना टेस्टी बन के तैयार हुआ है। गैस को ऑफ कर देते हैं। अब इसमें हम थोड़े से धनिया का पत्ता डाल के और इसे हम ढक देते हैं।
और देखिए हमने धनिया के पत्ते डाल के ढक दिए तो कितनी अच्छी इसमें खुशबू आ गई है धनिए की। चलिए अब हम इस कोरमे को सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए हमने एक छोटा सा बाउल लिया है और इसी में हम अपने कोरमे को सर्व करेंगे। कोरमे को हमने सर्व कर दिया है। अब इसके ऊपर थोड़े से हम बारीक कटे हुए हरे धनिया डाल देते हैं। थोड़े से हम इसमें जो हमने दही रखी थी थोड़ी सी इसमें डाल देते हैं। इस तरह से हमारे कोरमे बन के रेडी हो गए और देखिए कितना टेस्टी हमारा कोरमा बन के तैयार हुआ है। कोरमे को आप चावल, रोटी, चपाती, पूरी किसी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोस्तों कोरमे का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा। चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।